Welcome back to my YouTube channel World Literature. आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है of unity in religion by Francis Bacon. Bacon का ये जो एसे है इसके अंदर इन्होंने अपने इंटरेस्टिंग आइडियाज़ और एक डिफरेंट जो है वो कॉन्सेप्ट दिया है। अपना लेक्चर जो है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं, एसे को डिटेल से जो है वो उसको अंडरस्टैंड करेंगे। सबसे पहले अपने राइटर को डिस्कस करते हैं। बेकन की बर्थ हुई थी 22 जनवरी 1561 में। इनकी डेथ हुई थी 9 अप्रैल 1626 में। लॉर्ड ऑफ वेरुलम इनको कहा जाता था 1618 एंड 1621 के बिटवीन। उसके बाद ये इंग्लिश फिलोसफर भी थे, स्टेट्समैन भी थे और इन्होंने एज अ अटॉर्नी जनरल जो है वो भी काम किया। As a Lord Chancellor of England under King James one भी इन्होंने काम किया। तो इस वजह से इनकी जो पॉलिटिकल थिंकिंग थी वो भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। या जो एसे का थोड़ा बैकग्राउंड जो है वो डिस्कस कर लेते हैं। बेकन ने जो है ना वो इस एसे को लिखा Of unity in religion उस टाइम पे जब इंग्लैंड की पूरी religious एटमॉस्फेयर चेंज हो रही थी। मींस के उस टाइम पे क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट थी, उनका रेन जो है वो चल रहा है, मींस के वो गवर्नमेंट में है और उस टाइम पे religious जो एटमॉस्फेयर है वो चेंज हो रहा है। उस टाइम पे प्रोटेस्टेंटिज्म जो था वो प्रीडोमिनेंट रिलीजन था इंग्लैंड में और जो चर्च ऑफ इंग्लैंड है वो प्रोटेस्टेंटिज्म के अंडर कंट्रोल था। मींस के ये जो प्रोटेस्टेंटिज्म है उस टाइम पे वो अपनी पीक पे था एज अ रिलीजन। तो इस वजह से जो है वो ये religious जो एटमॉस्फेयर था वो चेंज हो गया था क्वीन एलिजाबेथ के टाइम पे। Because bacon जो थे वो एक एक्सपीरियंस्ड पॉलिटिशियन भी थे, तो इन्होंने देखा कि यूनिफाइड जो चर्च है वो होना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मींस के चर्च के अंदर जो यूनिटी है उस चीज़ की स्टेबिलिटी होना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और ये जो इंग्लिश एम्पायर के अंदर एडवांसमेंट आ रही है उसकी वजह से चर्च है इसके अंदर यूनिटी होना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसी वजह से इन्होंने ये जो एसे है Of unity in religion जो है वो लिखा था। अब इसकी डिटेल जो summary है हम उसको Of unity in religion जो है 1612 में पब्लिश हुआ था और इसकी जो करंट लेंथ है वो एक्सपैंड हुई थी 1625 में। बेकन ने इस एसे में सबसे पहले तो जो अपना कॉन्सेप्ट दिया है, अपनी आइडियोलॉजी इन्होंने दी है, वो ये है कि रिलीजन जो है वो सबसे प्राइमरी थिंग होती है किसी भी कंट्री में, या फिर किसी भी कल्चर में, या फिर कोई भी ह्यूमन अगर सोसाइटी है, ह्यूमंस की सोसाइटी है, उसके अंदर रिलीजन जो है वो एक बेसिक चीज़ होती है जो कि एज अ ग्लू जो है वो काम करती है, जो कि ह्यूमन सोसाइटी को एक साथ रखती है, जो कि ह्यूमन सोसाइटी को जो है वो उनमें यूनिटी लाती है और वो रिलीजन है। अब जैसे कि एक रिलीजन के बहुत सारे लोग जब एक सोसाइटी में रह रहे होंगे तो वो एक जैसी वैल्यूज़ को फॉलो करेंगे, नॉर्म्स को फॉलो करेंगे, या फिर जो भी उनकी religious वैल्यूज़ हैं वो उनको फॉलो करेंगे। मीन्स कि उनके दरमियान जो है वो यूनिटी होगी। तो सबसे पहले रिलीजन का क्या काम हुआ कि वो एज अ प्राइमरी ग्लू के तौर पर काम करता है हमारी सोसाइटी में कि हमारी सोसाइटी के अंदर जितने भी लोग रह रहे होते हैं उनको ये यूनाइट करता है। नेक्स्ट जो है वो इन्होंने पैगन रिलीजन की बात की है, जिसके अंदर हमें इंडिविजुअल्स का कोई बिलीफ नहीं होता है, या फिर वो किसी भी religious वैल्यूज़ को जो है वो फॉलो नहीं करते हैं, या फिर वो गॉड को जो है वो नेगेट करते हैं। अब ऐसे जो ह्यूमंस होते हैं उनके दरमियान जो उनके बिलीफ्स होते हैं, क्योंकि वो उनकी कोई ऐसे बिलीफ्स तो सेट होते नहीं हैं, तो उनके आपस में कुछ राइट्स होते हैं, मीन्स कि उनके इख्तलाफात होते हैं, डिफरेंसेस होती हैं, उनकी कोई ऐसी सेट सेरेमनीज़ नहीं होती जैसे कि किसी religious ह्यूमन बींग्स की होती हैं। तो पैगन रिलीजन एंड अगर हम लोग कोई नॉर्मल दूसरे किसी और रिलीजन की बात करें तो उसमें थोड़ा सा डिफरेंट होता है, लेकिन जो पैगन रिलीजन है इनको भी उनकी स्पेस देनी चाहिए अकॉर्डिंग टू बेकन, कि उन, उनको ये नहीं फोर्स नहीं करना चाहिए कि वो जो है वो किसी भी religious वैल्यू को वो फॉलो करें या फिर किसी भी रिलीजन को जो है वो फॉलो करें। उनकी खुद की एक सेट बिलीव्स हैं कि उन्होंने किसी चीज़ पे बिलीव नहीं करना है। बेकन फर्दर आर्ग्यू करते हैं अपने इस ऐसे में कि जो religious डिवीजन्स होती हैं ना, ये हमारे रिलीजन, चैरिटी, पीस, इन सब के लिए जो है ना वो बहुत हार्मफुल होती हैं, तो इन सबको जो है हमें अवॉइड करना चाहिए। मीन्स के हमें जो है वो religious डिवीजन्स नहीं करनी चाहिए, हमें एक साथ मिलजुल कर रहना चाहिए और हमें जो है वो यूनिटी के साथ इस सोसाइटी के अंदर एक दूसरे के लिए को स्पेस देकर जो है वो रहना चाहिए। फर्दर कहते हैं कि रिलीजन जो होता है उसका मीनिंग ये होता है कि हमने जो है वो ह्यूमन सिविलाइजेशन में यूनिटी को मेंटेन करना है, हमने जो है वो एक दूसरे के लिए डिफरेंसेस नहीं रखने हैं, एक दूसरे को जो है वो हार्म नहीं देना है अपने डिफरेंट आइडियोलॉजीज़ से। हम जब एक religious कंट्री में रहते हैं, यहाँ पे एक रिलीजन को जब फॉलो करते हैं, तो हमें चाहिए कि हम दूसरे के रिलीजन को भी उतनी ही रिस्पेक्ट दें, उतनी ही स्पेस दें और अपने रिलीजन का जो ट्रू मीनिंग है कि हमने जो है वो अपनी जो ह्यूमन सिविलाइजेशन है उसको जो है वो यूनाइट करना है, इस पर्पज़ को फुलफ़िल करें। बेकन फर्दर ऐसे में डिस्कस करते हैं कि जो क्रिश्चियंस हैं उनके जो religious फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं उनको फॉलो करना चाहिए और एक दूसरे के साथ जो है वो यूनाइटेड रहना चाहिए। फर्दर कहते हैं कि जो ये लिटिल इश्यूज़ होते हैं या फिर जो ये स्मॉल इश्यूज़ प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, इनको जो है वो इरेलीवेंट ही रखना चाहिए, या फिर जो उनके इरेलीवेंट पॉइंट्स होते हैं उनको जो है वो कोई इंपॉर्टेंस नहीं देनी चाहिए और उनकी वजह से जो है वो एक दूसरे के दरमियान जो है वो कॉन्फ्लिक्ट जो है उसको क्रिएट नहीं करना चाहिए। ये जो डिफरेंट व्यू पॉइंट्स होते हैं इनको जो है वो जगह देनी चाहिए और डिफरेंट व्यू पॉइंट्स को अंडरस्टैंड करना चाहिए और जो है ना ये जो इश्यूज़ हैं इनको सॉर्ट आउट करना चाहिए विद रीज़न। बेकन फर्दर कहते हैं कि बाइबल जो भी रूल दे, डॉक्ट्राइन दे, उसको जो है विदाउट एनी रिजर्वेशन जो है ना वो फॉलो करना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए। बाइबल आपको जो भी रूल बता रही है, जो भी उसने एडवाइस दी है, डॉक्ट्राइन दी है। उसके बाद बेकन के जो एडवाइस है कि religious यूनिटी को जो है वो फॉलो करना चाहिए, religious ये जो एक दूसरे के दरमियान कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं उसी वजह से एक दूसरे से जो है वो हेट नहीं करना चाहिए। ये बाकी सब रिलीजन्स पे भी जो है वो इन्होंने अप्लाई किया है। मीन्स के इस वर्ल्ड में जितने भी रिलीजन्स हैं, हर रिलीजन की अपनी रिस्पेक्ट है, अपने रूल्स हैं, अपनी वैल्यूज़ हैं, अपने लॉज हैं, उन सबको जो है वो उसी के अकॉर्डिंग जो है वो फॉलो करना चाहिए और एक दूसरे को जो है वो स्पेस देनी चाहिए। इधर जो है वो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया है क्रिश्चियंस के हवाले से। कहते हैं कि क्रिश्चियंस के पास ना दो स्वर्ड्स होती हैं। अब वो जो टू स्वर्ड्स हैं, फर्स्ट स्वर्ड वो जो है जिसके थ्रू जो है वो अपने चर्च को डिफेंड करते हैं, वो ये है कि इनके पास सबसे पहले तो स्पिरिचुअल स्वर्ड होती है जिसके थ्रू जो है वो प्रीस्टली या फिर अथॉरिटी इनके पास होती है, ये खुद को जो है वो सेव करते हैं, अपने religious वैल्यूज़ को सेव करते हैं या फिर चर्च को जो है वो सेव करते हैं। नेक्स्ट जो है ना वो इन्होंने बताया है कि टेम्पोरल स्वर्ड होती है क्रिश्चियंस के पास, जो कि पावर ऑफ गवर्नमेंट होती है, सेकुलर पावर ऑफ गवर्नमेंट, जो कि चर्च को हमेशा डिफेंड करती है। मीन्स के क्रिश्चियंस के पास सबसे पहले तो स्पिरिचुअल स्वर्ड है और उसके बाद जो है वो secular power of the government है जो कि इनके चर्च को हमेशा सेफ रखती है। लेकिन इन्होंने जो थर्ड पॉइंट किया है उससे जो टोटली मैं डिसअग्री करती हूँ, क्योंकि बेकन को चाहिए था कि वो जिस तरह से religious Unity की बात कर रहे हैं, वो अपने इस थर्ड पॉइंट जो कि अब हम डिस्कस करने वाले हैं इसमें भी वो religious Unity की बात करते, ना कि किसी दूसरे religious मैन को जो है वो ब्लेम करते किसी चीज़ के लिए। अगर उनका डिफरेंस है तो उसको अपने इस ऐसे में ना लेके आते, क्योंकि एक रिलीजन जो है वो कभी भी दूसरे के रिलीजन को जो है वो इस तरह से निगेट नहीं करता, बल्कि religious वैल्यूज़ का नाम है एक दूसरे को जो अगर हमने Unity रखनी है इस अर्थ में, इस वर्ल्ड में, सोसाइटी में, तो एक दूसरे को एज अ ह्यूमन बींग्स हमें एक दूसरे के religious जो वैल्यूज़ हैं उनको रिस्पेक्ट देनी चाहिए। तो इनका ये थर्ड पॉइंट जो है वो टोटली एक ऐसा है जिससे आप किसी के रिलीजन को जो है वो हर्ट करना चाह रहे हैं। यहाँ पे इन्होंने कहा है कि जो क्रिश्चियंस हैं उनको जो है वो एब्सटेन रहना चाहिए। अब किस चीज़ से एब्सटेन रहना चाहिए? मीन्स के जो थर्ड स्वर्ड है उससे दूर रहना चाहिए, और वो है प्रॉफिट मोहम्मद की स्वर्ड कि जिसके थ्रू जो है वो ब्लड शेड किया जाता है, लोगों को फोर्स किया जाता है कि वो जो है वो इस्लाम को फॉलो करें या फिर जो रिलीजन है इसको फॉलो करें। बट ये एक टोटली रॉन्ग यहाँ पे नोशन यूज़ की है बेकन ने, क्योंकि प्रॉफिट मोहम्मद ने किसी को भी फोर्सफुली जो है वो इस्लाम फॉलो करने पे जो है वो फोर्स नहीं किया था। मीन्स के अगर कभी जैसे हमारी वर्ल्ड वॉर वन हुई, वर्ल्ड वॉर टू हुई, जब वॉर होती है तो उसके बिहाइंड कोई रीज़न होता है, तो अगर ब्लड शेड हुआ था तो उसके बिहाइंड कोई रीज़न है, हिस्ट्री है। विदाउट एनी रीज़न जो है वो प्रॉफिट मोहम्मद ने कोई ब्लड शेड यानी कि किसी को फोर्स करने के लिए नहीं किया था। तो यहाँ पे जो है वो मैं इस इनके इस कॉन्सेप्ट से टोटली जो है वो डिफरेंस रखती हूँ और मैंने अपना कॉन्सेप्ट जो है वो यहाँ पे दिया है कि प्रॉफिट मोहम्मद ने ऐसा कुछ नहीं किया था।
फर्दर बेकन कहते हैं कि चर्च को चाहिए कि वो जितनी भी यूनिटी बेस्ड इग्नोरेंस होती हैं या फिर जो इनकॉन्सिस्टेंसीज होती हैं उनको वो रिजेक्ट कर दें, या फिर ऐसा जो भी काम जो कि फॉल्स यूनिटी हो या फिर जो आर्टिफिशियल चीज़ हो जो कि यूनिटी को डिस्ट्रॉय करे, उन चीज़ों को जो है वो रिजेक्ट करना चाहिए चर्च को भी और सोसाइटी को। फर्दर इन्होंने एलाबोरेट इसी चीज़ को किया है, कहते हैं कि ह्यूमन बींग्स को चाहिए कि अगर गॉड को भी हैप्पी करना है या फिर जो गॉड को भी प्लीज़ करना है तो उसके लिए जो है वो दूसरे ह्यूमन बींग्स के जो राइट्स हैं, उनकी जो वैल्यूज़ हैं, वो उनको रिजेक्ट ना किया जाए। ह्यूमन बींग्स की बेनिफिट के लिए भी दूसरे ह्यूमन बींग्स की रिस्पेक्ट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मीन्स के अगर गॉड को भी प्लीज़ करना है तो उसका पर्पज़ ये नहीं होना चाहिए कि आप दूसरे ह्यूमन बीइंग को निगेट कर दें टोटली। तो यहाँ पे यहाँ इनका ऐसे जो है वो ख़त्म होता है। आई होप कि जो जो ऐसे आपको वो समझ आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.